भारत की पच्चिमतट पर इस्तित मुंबई सहर जिसे पहले बंबई या पॉंबे नाम से जाना जाता था। बैसे तो मुंबई का इतियास काफी पुराना है लेकिन सत्रवी सताप्ती में इस सहर के साथ एक दिलचस्प खटना खटी थी जिसके बारे में पहुत कम लोग जानते होंगी। आज हम आपको इसी दिलचस्प खटना के बारे में पताने जा रहे हैं। हेलो दोस्तों मैं हूँ स्वीटी और आप दीख्रों डिस्कवर टी भी इंडिया तो चलिए सुरू करते हैं। पंदरभी सताप्ती में जब पुर्थ गालियों को गोवा में कबजा था तब उन्होंने 1534 इसपी में मुंबई त्वीप समूपर हमला किया। तब यहां गुजरात की सुल्तान बाहत्तुर साका कपजा था जिसे हत्याकर इस द्वीप समूपर पुर्थ गालियों ने अपना दिकार कर लिया। उसके बाद इस द्वीप समूपर उन्होंने कई सालों तक राज किया। सत्रवी सताप्ती की सुरुआत में जब अंग्रीज पहली बार भारत आये तो उनकी नजर भी मुंबई द्वीप समूपर पड़ी। क्योंकि उस समय तक ये द्वीप समूपर एक महत्पूर ब्यबजाई के इंदर बन चुका था। कहते हैं कि इस दीप समूपर को लेकर अंग्रीज और पुर्थ गालियों में कई बार बिबाद हुए। बात में दोनों की बीच का ये विबाद तब खत्म हुआ जब पुर्थिकाल की राजा ने अपनी बेटी केतरीन की साधी इंग्लेंड की राजा चारसल तुथी से करने का फैसला किया। 1661 इस भी में पुर्टिकाल की राजकुमारी केतरीन और इंगलेंड के राजा चाल सुदितिये की साधी हो गई बैसे तो इस साधी में पुर्टिकाल ने इंगलेंड को पहुत कुछ दिया लेकिन सबसे जरूरी चीज तो उसने दी पोथा मुंबई दीप समू पुर्टिकाल ने मुंबई को ही दहिच के रूप में इंगलेंड के राजक को दे दिया हाला कि पादमे राजा चाल सुदितिये ने मुंबई दीप समू को इस्ट इंडिया कंपनी को मातर 10 पाउंड प्रतिवर्च की दर पर दे दिया इस तरह अंग्री चुका मुंबई पर कपचा हुआ जो भारत की आजाधी तक रहा तो आपको ये वीडियो कैसी लगी में को कमेंट करके बताईए अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटविकेशन बेल को आउन करें तो मिलते हैं आपसे अपनी नई वीडियो में तब तक खुश रही अपना ख्याल रखे अपनी स्वीटी को ही जा जातीजी बाई